Hi friends, welcome back to Education India. तो आज हम बात करेंगे मौसम विभाग के बारे में। मौसम विभाग ने भारत के कई बड़े इलाकों में एक हाई अलर्ट जारी कर दिया है और आपको सावधान रहने को कहा है। आपको बता दें तो मौसम विभाग ने 12 से 15 मई तक एक भीषण तूफान की आशंका बताई है और उसी को लेकर मौसम विभाग ने हाई अलर्ट जारी किया है। तो अभी हम आपको पूरी की पूरी जानकारी देंगे कि ये तूफान कहाँ कहाँ पर आने जा रहा है, कहाँ कहाँ पर हाई अलर्ट जारी किया गया है और कहाँ कहाँ पर आपको बच के रहना है इस तूफान से। तो पूरी की पूरी जानकारी दी जाएगी आपको, इसलिए आप वीडियो भी पूरा का पूरा ध्यानपूर्वक लास्ट तक देखते रहिए ताकि आपको एक एक जानकारी सही व सटीक तरीके से मिल सके। लेकिन उससे पहले हम आपसे एक छोटी सी गुजारिश भी करना चाहते हैं कि यदि आप मौसम विभाग से जुड़ी हर जानकारी सबसे पहले देखना चाहते हो तो आप हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, जिसके लिए आपको वीडियो के नीचे एक लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उसे दबाना है। और जैसे आप सब्सक्राइब के बटन को दबाएंगे तो पास ही में आ जाएगा एक घंटी का निशान, उसे भी आप जरूर दबाइए ताकि आपको हर वीडियो सबसे पहले देखने को मिले और आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। और दोस्तों साथ ही साथ इस वीडियो को अपना सपोर्ट जरूर दीजिए, इसके लिए आपको सिर्फ और सिर्फ लाइक और शेयर ही करना होगा। लाइक करने से आपका सपोर्ट इस वीडियो को मिल जाएगा और शेयर करने से आपके भाई बहन मित्र जो भी है वह इस वीडियो को प्राप्त कर पाएंगे, इसलिए इस वीडियो को आप लाइक और शेयर जरूर कीजिए। तो चलिए अब बताते हैं आपको पूरी की पूरी जानकारी। तो मौसम विभाग ने देश में जो आने वाले दिन है वह बेहद ही खतरनाक होने की आशंका बताई है। आपको बता दें तो 12 से 15 मई तक कई बड़े इलाकों में एक तेज तूफान आ सकता है और इसी को लेकर मौसम विभाग ने अपनी संभावना बताई है। तो अभी हम आपको बता देते हैं कि तूफान की आशंका संभावना कहां कहां पर बताई गई है और कहां कहां पर यह भीषण तूफान आ सकता है। तो देख लेते हैं पूरी की पूरी जानकारी। तो अगले 24 घंटों के लिए मौसम विभाग ने एक बहुत बड़ा अलर्ट जारी कर दिया है देश के कुछ बड़े अहम हिस्सों में। आपको बता रहे तो अगले जो 24 घंटे होने जा रहे वह खतरनाक हो सकते हैं। मौसम विभाग की तरफ से कहा गया है कि अगले 24 घंटों में आंधी और तेज बारिश हो सकती है। बताया गया है कि 13, 14 और 15 मई को भी जो है ये तूफान अपना आ सकता है, यानी कहर बरपा सकता है। तो भारतीय मौसम विभाग के मुताबिक 11 मई से एक पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय हो चुका है और इस दौरान जो है धूल भरी आंधी कई इलाकों में देखने को मिल चुकी है और बादल भी अपने बनने जा रहे हैं। और आने वाले जो दिन होंगे उनमें यह बताया जाएगा कि बादल गरज सकते हैं और इतना ही नहीं, इस दौरान बूंदाबांदी हो सकती है, यानी संभावना बताई गई है। और बताया गया है कि अच्छी बारिश हो सकती है जिससे आंधी थोड़ी सी यहाँ पे विश्राम कर सकती है। ये बात कही गई है मौसम विभाग के द्वारा और एक बहुत बड़े हाई अलर्ट की चेतावनी दी गई है।
मौसम विभाग के मुताबिक 13, 14 और 15 मई को राजधानी दिल्ली के साथ एनसीआर के शहरों नोएडा, गाजियाबाद, फरीदाबाद, गुरुग्राम, सोनीपत के अलग अलग हिस्सों में जो है तेज बारिश देखने को मिल सकती है। तो ये एक बहुत बड़ी चेतावनी जो है जारी की गई है मौसम विभाग के द्वारा और बताया गया है कि जो दिल्ली में प्रदूषण बढ़ रहा है वह उससे थोड़ी सी शांति मिल सकती है इस तूफान से। ये बात कही गई है मौसम विभाग के द्वारा। और इसके अलावा जो पहले ही प्रदूषण हो रहा है दिल्ली समेत कुछ उत्तर भारत के कई बड़े हिस्सों में, वहां पर बहुत ही तेज़ आंधी देखने को मिल रही है। इसका मेट वेदर के मुख्य मौसम वैज्ञानिक की तरफ से ये बात आई है कि अब धूल भरी आंधी से थोड़ी सी राहत मिल सकती है, क्योंकि तेज़ बारिश की संभावना बताई गई है मौसम विभाग के द्वारा। और इसी के चलते धूल भरी आंधी चलने की अभी और थोड़ी संभावना चल सकती है। लेकिन उसके बाद में मौसम विभाग ने यह भी कहा है कि जो मौसम है वह अपनी करवटों के साथ बहुत ही तेज बारिश भी आ सकती है। तो ये बात कही गई है मौसम विभाग के द्वारा और कहा गया है कि जो धूल की मात्रा बढ़ी हुई है आसमान में वह कम हो सकती है। तो इस प्रकार से मौसम विभाग की सबसे बड़ी महत्वपूर्ण रिपोर्ट आ चुकी थी आज की और आप सभी को सावधान रहने को कहा गया था 11 से 15 मई तक। और कहा गया था कि एक बहुत बड़ा विशालकाय तूफान आ सकता है जो कि काफ़ी खतरनाक हो सकता है। तो इस प्रकार से ये मौसम विभाग की बहुत बड़ी चेतावनी आप सभी के लिए देखने को मिली थी। दोस्तों इस वीडियो में तो बस इतना ही था। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर हो नए तो चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब करिए और पास ही में आ जाएगा एक घंटे का निशान, उसे भी आप जरूर दबाइए। और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी जरूर कीजिए, क्योंकि जितना आप शेयर करोगे उतना ही आगे से आगे ये वीडियो जाएगा, इसलिए इस वीडियो को आप शेयर भी अवश्य कीजिए। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।